VideoEditing का काम आप जब कर रहे हो तो कई बार हम एक नॉर्मल वीडियो को शूट करते हैं, उसमें हम लोग स्पीड को ऐड करते हैं। हो सकता है कि आपको कभी फास्ट में चीज़ें दिखानी पड़े, हो सकता है कि सीन का रिक्वायरमेंट, स्क्रिप्ट का रिक्वायरमेंट है, SlowMotion में चीज़ें दिखानी पड़े। तो इसके लिए हमारे पास क्या ऑप्शन है, क्या-क्या फीचर्स हैं जो सॉफ्टवेयर में हमें मिलते हैं, कौन से ऑप्शन है जिसको इनेबल करके आप स्पीड को कंट्रोल कर पाएंगे। और इसके अलावा अगर आपको कुछ चीज़ें रिवर्स करनी है, जैसे कि, अ, आप आगे जा रहे हो, अब आपको पीछे आनी है चीज़ें, कुछ बैक में दिखानी है, तो उस केस में कौन सा ऑप्शन है वो हमें हेल्प करेगा। तो आज के सेशन में हम लोग ये सारी चीज़ें सीखने वाले हैं, स्पीड रैंपिंग को कंट्रोल करने वाले हैं। Let's begin.
किसी भी एक्शन वाले वीडियो को इंपोर्ट कर लेंगे जिसको आप जाके प्ले कर सकते हो। यहाँ पे एक नॉर्मल स्पीड आपको देखने को मिलती है। तो SlowMotion FastMotion में चीज़ें कन्वर्ट करने के लिए, स्पीड रैंपिंग को मैनेज करने के लिए या फिर रिवर्स करने के लिए यहाँ पे कुछ ऑप्शन हमें मिलते हैं। तो सबसे पहले तो ड्रैग करके वीडियो को आप टाइमलाइन पे लेके आ जाएंगे, यानी सीक्वेंस के अंदर में ट्रैक पे सेट कर लोगे। इसके बाद राइट क्लिक आप करोगे उस स्पेसिफिक, अ, क्लिप पे, वीडियो क्लिप पे, और यहाँ पे कई सारे ऑप्शन में से आपको चूज करना है स्पीड एंड ड्यूरेशन। जब आप इस पर क्लिक कर लेते हो तो यहाँ पे आपको 100% का स्पीड बाय डिफॉल्ट मिलता है। That is something show you की ओरिजिनल स्पीड, ठीक है। द ओरिजिनल स्पीड मीन्स जिसमें वीडियो जो है वो शूट किया गया। Uh, also we can see the duration over here. This is for the hour, this is for the minute, this is for the second, this is for the number of the frame. Clearly we can see that the duration of this video clip is 1 second 17 frames, यानी 1 सेकेंड 17 फ्रेम का ये टोटल है। तो अगर मैं इसके स्पीड को डबल कर दूं, ठीक है, if I change the speed to 200%, that means speed इसका डबल हो गया, तो जो ड्यूरेशन जो है वीडियो क्लिप का है वो जस्ट हाफ हो जाएगा। Now you can click on okay and you can see instantly the duration of the clip is changed. तो यहाँ पे ड्यूरेशन चेंज हो चुका है, क्योंकि स्पीड अगर बढ़ेगी तो उसी दूरी को तय करना है तो कम समय में हम वहाँ तक पहुँच सकते हैं। तो आप प्ले करेंगे तो स्पीड आपको दिख रहा है। In the same way again if you want to make changes, right click and speed and duration that you can choose, and if you make it 500%, now it's just about the 8 second, ठीक है, 8 फ्रेम पर वो सिर्फ दिखेगा, नॉट अ सेकेंड वन, एक सेकेंड भी नहीं दिख रहा है। Okay, and in the same way if you want to make the video slow, then right click, उस केस में भी आपको स्लो बनाने के लिए, अब जैसे मैं इसके स्पीड को 20 कर देता हूँ तो ये इसका ड्यूरेशन बढ़ जाएगा, लेकिन ऑब्वियसली, अ, 24 एफ पी एस का अगर आपका वीडियो है, फुटेजेस है, तो उस केस में ये आपको जर्क कर करके दिखेगा क्योंकि नंबर ऑफ फ्रेम कम आ रहा है, थोड़ा सा जर्क आप देख सकते हो, है ना। इसलिए स्लोमो के videos को रिकॉर्ड करते वक्त आपको 60 एफ पी एस या फिर उससे ज़्यादा कैप्चर करना पड़ेगा। तो कैमरा में जाके सेटिंग्स होती है, उस सेटिंग के साथ आप कंटिन्यू करोगे तो स्मूथ ट्रांजिशंस आपको मिलेंगे, स्मूथ एनिमेशन मिलेगा, स्मूथ मूवमेंट, स्मूथ एक्शंस मिलेंगे।
इसके लिए काफ़ी ज़रूरी है। तो ये जो फीचर्स है, तो एक रेगुलर वीडियो में अगर आप चेंजेस करना चाहते हो तो स्पीड रैंपिंग में स्लो और फास्ट कर सकते हो by using the option speed and duration. If I set this one hundred percent, ठीक है, and one option we have that is the speed reverse. Why we use this? जैसे कि अगर आपको कोई ऐसा सीन क्रिएट करना है जिसमें आप पीछे की तरफ जो है वो सीन दिखा रहे हो, एक स्टोरी है, सपोज एक पर्सन है वो जा रहा है, सडनली उसने अपने पैकेट में हाथ डाला, उसका पर्स नहीं था, फिर उसने रिमाइंड करके ध्यान करा, तो हम ये सीन क्रिएट कर सकते हैं कि एक ब्लैक एंड वाइट एक सीन, ब्लैक एंड वाइट मतलब पास्ट, ठीक है, मेमोरी। तो उसे ध्यान आया कि वो पीछे की तरफ कोई लड़का, उसे कोई बच्चा जो टकरा गया था और उसने ही शायद ये चीज़ें करी। तो वो जो पीछे का जो स्टेप है, यानी पैर को पीछे लेके जाना, कदम को पीछे की तरफ बढ़ाना, वो ब्लैक एंड वाइट के साथ रिवर्स पे काम करता है। या फिर नल खोलने से पानी गिर रही है, पानी को मुझे ऊपर लेके जाना है, कुछ ऐसा, यानी बैक की तरफ हम जा रहे हैं। In that case we can use this one, the reverse, reverse speed and click on okay, ठीक है। तो अभी हमने इसको सेट कर दिया और अब हम प्ले करेंगे तो ये पीछे की तरफ जा रहा है। आप देख सकते हो कि ये जो चीज़ें हैं वो पीछे की तरफ जा रही है। एंड, uh, इसमें अगर आप बाकी सब चीज़ें भी सेट कर लेते हो, मतलब कि स्पीड को ही फास्ट करना है, स्पीड को स्लो करना है और रिवर्स करना है, इन सभी केसेस पे ये चीज़ें काम करेगी। I hope this is clear to all of you guys. तो इस तरीके से एक नॉर्मल वीडियो में हम डाल सकते हैं स्पीड रैंपिंग के फीचर्स, स्पीड को तेज कर सकते हैं, ड्यूरेशन कम होगा, स्पीड को स्लो करेंगे, ड्यूरेशन ऑफ क्लिप ज़्यादा हो जाएगा और इसको रिवर्स भी कर सकते हैं।
आई होप आपने ये समझ लिया होगा कि कैसे स्पीड को कंट्रोल करेंगे जैसी स्क्रिप्ट की रिक्वायरमेंट है उसके बेसिस पे। ये काफ़ी इजी ऑप्शंस थे बट इंपॉर्टेंट है at the same time, so इसे ट्राई करें। एक प्रोजेक्ट बनाएं जिसमें अगर पॉसिबल है तो खुद के कैमरा से शूट करें, उसके बाद उसे लेके आए, उसको एडिट करें, उसके स्पीड को कंट्रोल करें। SpeedControl में एक चीज जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है FPS, frame per second. SlowMotion की videos में नंबर ऑफ फ्रेम जितने ज़्यादा होंगे, स्मूथ एनिमेशन, ट्रांजिशंस, मोमेंट आपको एक्शंस दिखेंगे। ध्यान रखिएगा, अच्छे सोर्स के साथ अच्छे आउटकम हमारे आते हैं। इस वीडियो के लिए इतना ही।